नमस्कार मित्रों, मैं doctor Anand Jayant Kale, consultant plastic surgeon और डायरेक्टर LakeCity Hospital, फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे बर्न इंजरी के एक प्रकार के बारे में, वो है ElectricalInjury या बिजली से होने वाले जलने की परेशानियाँ। हमारे यहाँ बिजली की वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते हैं, उसके अलग-अलग कारण हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो बिजली के कर्मचारी होते हैं उनको एक्सीडेंटल इंजरी हो जाती है काम करते समय, रिपेयर वर्क करते समय। कुछ ऐसे होते हैं जो बिजली चुराने की कोशिश करते हैं और कुछ इंजरीज ऐसी होती हैं जो घरों में हो जाती हैं किन्हीं वजह से, बिजली के उपकरणों पर काम करते समय या फिर कुछ तारें ऐसी डली होती हैं जो नज़र में नहीं आती और उनके ऊपर व्यक्ति का पैर रखा जाता है या हाथों पे इंजरी हो जाती है। ये जो इलेक्ट्रिकल इंजरीज होती हैं इनको हम मोटा-मोटी दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, हाई वोल्टेज इंजरी और low voltage injury. High voltage injuries वो होती हैं जिसमें हाई टेंशन के ऊपर या फिर जो डायरेक्ट सप्लाई वाली जो लाइन होती है उसके ऊपर काम करते समय कोई इंजरी हो जाए। ये यूजुअली 11,000 वोल्ट पे आता है और जब हम स्टेप डाउन करते हैं जो घरों में सप्लाई होती है वहाँ पे जो इंजरी होती है उसमें भी कई बार जो, अ, पावर कॉर्ड होती है उससे जो इंजरी हो जाती है वो भी काफ़ी हाई वोल्टेज होती है। जो हाई वोल्टेज ElectricalInjury होती है उन इंजरीज़ में जो करंट होता है वो अक्सर एसी करंट होता है, ऑल्टरनेटिंग करंट होता है और व्यक्ति को जो इंजरी होती है वो शरीर में दो प्रकार से असर करती है। एक इमीडिएट इंजरी होती है और दूसरी डिलेड रिस्पॉन्स होती है। इमीडिएट इंजरी वो होती है जिसमें हमारे शरीर के थ्रू जो बिजली की तरंगें प्रवाहित होती हैं उससे जो हमारे वाइटल ऑर्गन्स होते हैं उनके ऊपर जो नुकसान होता है वो परमानेंट डैमेज हो सकता है और इमीडिएटली पेशेंट की मृत्यु हो सकती है। और जो दूसरा रिस्पॉन्स होता है वो तब होता है जब हमारे जो शरीर के हिस्से होते हैं, दोनों हाथ दोनों पैर, जिनके थ्रू जब वो बिजली की तरंगें प्रवाहित होती हैं तो जो बोन्स होती हैं वो बैड कंडक्टर्स होती हैं, वो बिजली को अपने अंदर से प्रवाहित नहीं होने देती और जो बाकी मांसपेशियां और सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं उसके थ्रू बिजली का करंट आसानी से निकल जाता है। हड्डी गर्म होने की वजह से हड्डी के चारों तरफ की जो मांसपेशियां होती हैं वो अंदर से जल जाती हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि हाई वोल्टेज ElectricalInjury में बाहर की तरफ से हाथ या पैर लगभग नॉर्मल दिख रहा होता है, क्योंकि जो सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं उसके थ्रू तो बिजली निकल जाती है, लेकिन अंदर से जो हड्डी होती है वो गर्म होके इतनी हाई टेम्परेचर्स अचीव कर लेती है कि अंदर से मांसपेशियां जो हैं वो गर्म होके और सड़ जाती हैं। तो वो दुष्परिणाम कुछ समय बाद मालूम होने समझ में आते हैं। तो इस प्रकार से ये दो प्रकार से बिजली जो है वो शरीर को नुकसान करती है। तो जो कम्युनिकेट करना है वो ये है कि बिजली की वजह से कोई इंजर्ड व्यक्ति जो है उसको इमीडिएटली आपको तुरंत बर्न सेंटर में ले जाना है। शुरुआत में उसकी हार्ट की मॉनिटरिंग करनी होती है, क्योंकि ऐसे मरीजों में दिल की धड़कन तेज़ हो सकती है, बहुत धीरी हो सकती है, आईसीयू में भर्ती होने की आवश्यकता पड़ सकती है। शुरुआत के 24 से 48 घंटे तक उसको कार्डियक मॉनिटरिंग की ज़रूरत पड़ती है और हार्ट के ऊपर जो भी दुष्परिणाम होते हैं वो शुरुआत के 24 घंटे से लेकर 48 घंटे के बीच में जो होना होता है वो हो जाता है। इसके साथ साथ जो दूसरे वाइटल ऑर्गन्स होते हैं जैसे लंग्स हैं, किडनीज़ हैं, इनके ऊपर भी आपको मॉनिटरिंग या नज़र रखनी होती है। तो ये सारी चीज़ें इंटेंसिव केयर यूनिट में आसानी से की जा सकती हैं। शुरुआत का 48 घंटा निकल जाने के बाद जो बाकी दुष्परिणाम होते हैं शरीर के ऊपर, उनके ऊपर भी ध्यान देना पड़ता है। कहीं कोई घाव नज़र तो नहीं आ रहा, बहुत गहरा तो नहीं है। और जो मैंने आपको बताया कि लिम्ब इंजरी होती है उसको बहुत अलग तरीके से डील करना पड़ता है। जैसे ही पेशेंट पहुंचता है तो उस समय शुरुआत में उसकी जो वाइटल ऑर्गन्स की मॉनिटरिंग है उसको देख लेने के बाद दोनों हाथों में और दोनों पैरों में बहुत ध्यान से देखना पड़ता है। अगर कहीं कोई घाव नहीं है तो ये देखना पड़ता है कि कोई शरीर का जो हाथ और पैर का हिस्सा है वो कड़क तो नहीं हो गया है। अगर वो कड़क है, टेंस है, तो इसका मतलब बिजली उसके थ्रू प्रवाहित हुई है और उसने बिजली का जो दुष्परिणाम है वो उस हाथ में या पैर में कर दिया है, जिसमें या तो मांसपेशी में और हड्डी में नुकसान हो गया है। अगर वो बहुत टेंस है, खून की सप्लाई जाने में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है और ऐसी सिचुएशन में हमको इमरजेंसी में चोट लगने के जल्दी से जल्दी छः घंटे से लेके आठ घंटे के अंदर अंदर उस जगह पे एक ऑपरेशन करके चमड़ी और उसके नीचे के हिस्से को, फेशिया को कट करके, कभी-कभी मांसपेशियों के भी अंदर उतर के उसको ढीला करना पड़ता है। इस ऑपरेशन को हम लोग फेशियोटमी बोलते हैं। ये ऑपरेशन बहुत ज़रूरी ऑपरेशन होता है। इससे कई बार हाथ बचने की या पैर बचने की गुंजाइश बढ़ जाती है। अगर छः से आठ घंटे में, दस घंटे में फेशियोटमी फैसिलिटी ना हो पाए तो जब भी पेशेंट आप तक पहुँचे, जो प्लास्टिक सर्जन है या जो सर्जन है वो उसको देख के अगर ये एडवाइस करते हैं कि फेशियोटमी की ज़रूरत है तो हमें उस सलाह को मान लेना चाहिए। अगर वो नहीं करते तो उस हाथ के या उस पैर के बचने की संभावनाएं जो भी बची खुची हैं वो भी ख़त्म हो जाती हैं। कई बार फेशियोटमी कर देने के बाद शुरुआत के 15 से 20 दिन जो फर्दर डिटीरियरेशन या डैमेज ElectricalInjury करती है, उसमें ये होता है कि हमारे शरीर में जो खून की छोटी-छोटी नसें होती हैं और जो मीडियम साइज नसें होती हैं, उसमें इंटरनल डैमेज हो जाता है बिजली की वजह से, क्योंकि बिजली इनमें से प्रवाहित होती है तो जो खून की नसें होती हैं उनके अंदर के हिस्सों में डैमेज होने की वजह से ब्लड क्लॉटिंग सिस्टम ट्रिगर हो जाता है और खून के थक्के इन नलियों में या ब्लड वेसल्स में जम जाते हैं। इनकी वजह से प्रोग्रेसिवली आगे दर हफ्ते हमको उस जगह पे कोई ना कोई हिस्सा काला पड़ते हुए, उसका रंग बदलते हुए दिखाई देता है। तो इस तरह के पेशेंट्स में हमको रिपीटेड डिब्राइडमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। जो भी मरा हिस्सा है उसको निकालते जाना पड़ता है, क्योंकि मरे हुए हिस्से को अगर शरीर पे छोड़ा तो उसके गैंग्रीन की वजह से शरीर में इन्फेक्शन फैल सकता है और जो स्थिति सिर्फ हाथ या पैर तक सीमित है वो शरीर में फैल सकती है। ElectricalInjury में लिम्ब इंजुरी, मतलब हाथों में और पैरों में जो इंजुरीज होती हैं, उनके मैनेजमेंट का तरीका बाकी बर्न इंजुरीज से थोड़ा सा अलग इस प्रकार से ही होता है, जो मैंने आपको अभी समझाया। ये जो शुरुआत की 21 दिन की प्रक्रिया रहती है, उसके बाद जो डैमेज होना होता है वो फाइनली सेट इन हो जाता है और शुरुआत के 15 से 20 दिनों में अगर हमको ये दिखता है कि शरीर का कोई हिस्सा, कोई हाथ या पैर का हिस्सा, डॉक्टर का सलाह ये है कि इसको बचाने की संभावना या गुंजाइश नहीं है, तो हमको उसको जल्दी से जल्दी निकलवा लेना चाहिए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट्स हमको ये बोलते हैं कि साहब उंगली तो चल रही है, हाथ तो हिल रहा है, लेकिन हम इसको निकालने की सलाह क्यों दे रहे हैं। तो हमें ये मानना होगा कि डॉक्टर्स बहुत सोच समझ के हाथ को या पैर को निकालने की सलाह देते हैं। अगर हाथ को और पैर को समय पे नहीं निकाला तो जो गैंग्रीनस टिश्यू है उसमें से इन्फेक्शन शरीर में फैल सकता है और हाथ और पैर की वजह से जान को खतरा हो सकता है। जब भी रिपीटेड डिब्राइडमेंट्स होते हैं तो जो बड़े-बड़े घाव बनते हैं, कई बार अक्सर उंगलियों को निकालना पड़ जाता है, कभी-कभी पंजा या हाथ का हिस्सा निकालना होता है, पैरों में भी यही हो सकता है। तो जो भी बचे हुए घाव होते हैं उनमें अलग-अलग प्रकार के ऑपरेशंस की आवश्यकता होती है। ये सारे कवरेज प्रोसीजर्स कहलाते हैं, जिसमें स्किन ग्राफ्टिंग हो सकता है या फ्लैप्स हो सकते हैं। इनके बारे में मैंने पहले के वीडियो में डिटेल्स में बताया है कि स्किन ग्राफ्ट की ज़रूरत कहाँ होती है और फ्लैप्स की ज़रूरत कहाँ होती है, दोनों में क्या अंतर होता है। ये सब टाइमली इंटरवेंशन से, समय के हिसाब से जो भी इंटरवेंशंस हमको करने हैं, ये समय पे करने के बाद हम पेशेंट को बचाने की स्थिति में आ सकते हैं। ElectricalInjuries में कुछ लो वोल्टेज इंजरीज होती हैं, जैसे जो घरों में डोमेस्टिक उसमें काम करते समय चोट लग जाती है, हाथ को लग जाती है, उंगली को लग जाती है, उसमें जान का खतरा तो नहीं होता, लेकिन कई बार घाव चमड़ी और उसके नीचे के हिस्से को गहरा जला देता है।
तो ऐसी स्थिति में शुरुआत के चार या पाँच दिनों में वो जो मरा हुआ हिस्सा है वो डॉक्टर की सलाह से निकलवा लेना चाहिए। उसको हम बोलते हैं अर्ली एक्सीजन। पहले ये होता था कि सिर्फ घाव की ड्रेसिंग्स करें और 20-25 दिन के बाद उनको जब वो ढीले पड़ जाएं तब उस मरे हुए हिस्से को निकाल दें। आजकल कॉन्सेप्ट ये है कि जो भी मरा हिस्सा है वो नज़र आ जाता है अनुभव के साथ, और शुरुआत के पाँच छः दिनों के अंदर वो मार्क करके और उसको अपन निकलवा सकते हैं। और अगर वो नीचे से लाइव टिश्यू नज़र आ जाता है तो तभी प्लास्टिक रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी करके उस घाव को भर सकते हैं, या तो ग्राफ्ट के माध्यम से या फ्लैप्स की सर्जरी से। उसका फ़ायदा ये होता है कि रिहेबिलिटेशन जल्दी होता है, फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेज जल्दी शुरू हो जाती हैं और हाथ और पैरों का टेढ़ापन रहने की गुंजाइश कम हो जाती है। So early excision and graft, early excision and flap cover, ये दोनों नई मेथड्स हैं, नई टेक्निक्स हैं जिनका हमने पूरा लाभ उठाना चाहिए। जो डोमेस्टिक इंजरीज होती हैं, अगर उनको टाइमली हमने नहीं रोका, उसमें प्रॉपरली उसको ट्रीटमेंट नहीं मिला, तो उंगलियों का टेढ़ापन, उंगलियों का ना चलना, जो नीचे के टेंडन्स हैं उनके ग्लाइड ना होने की वजह से स्टिफनेस होना, या पैरों में भी इसी प्रकार की चीज़ें हो सकती हैं। तो इसलिए साइंटिफिक ट्रीटमेंट लेना बहुत बहुत ज़रूरी है। सभी इलेक्ट्रिकल इंजरीज एक जैसी नहीं होती, सभी बर्न इंजरीज एक जैसी नहीं होती। लोग अपने अनुभव के हिसाब से अपने मन में धारणा बना लेते हैं कि एसिड बर्न, ElectricalBurn या फ्लेम बर्न या स्काल्ड बर्न, कहने को परसेंटेज बर्न है, लेकिन हर पाँच प्रतिशत दस प्रतिशत बर्न इंजरी अगर वो इलेक्ट्रिकल है तो उसके माने अलग हैं, अगर वो एसिड बर्न है तो उसका मीनिंग बिल्कुल अलग हो जाता है, अगर वो फाइव परसेंट फ्लेम बर्न है तो वो बिल्कुल अलग होता है, और पाँच प्रतिशत स्काल्ड इंजरी जैसे गर्म पानी से जला हुआ बिल्कुल अलग होता है। तो ये निर्णय डॉक्टर को लेने दें, जो इसके ट्रीटिंग डॉक्टर्स हैं वो अपने निर्णय लेके और आपको अच्छे से आपकी भाषा में समझाते हैं, उनकी बातों को माने, सुने। आखिर में इतना ही कहूँगा कि मैंने एक और फॉलोअप वीडियो इसमें बनाया है जिसमें पहले भी मैंने ये डिस्कस किया है कि सब पेशेंट्स जलने के बाद, जलने की इंजरीज़ के साथ अक्सर ये सवाल पूछते हैं कि जलने में तो सिर्फ सूखने के इंजेक्शन लगाते हैं और साथ में मलहम लगाया जाता है, कौन सा मलहम लगाना है ये ज़रूरी है। मैं फिर से ये रिपीट करता हूँ कि घाव सुखाने के इंजेक्शन्स ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। एंटीबायोटिक्स होते हैं जो इन्फेक्शन रोकते हैं, एंटीबायोटिक्स घावों को नहीं भरते। और दूसरी चीज़ होती है कि आप लोकल एप्लीकेशन किसी भी क्रीम का करें, चाहे वो सिल्वर सल्फाडाइजिन हो, चाहे वो मल्टीपल एंटीबायोटिक्स की क्रीम्स हों, इन सब का पर्पज़ बेसिकली यही होता है कि जिस जगह पे घाव है उसमें कीटाणु न पनपने दें, ताकि जो नेचुरल प्रोसेस है हीलिंग की उसमें रुकावट या व्यवधान नहीं आए। बहुत कम ऐसे क्रीम्स होते हैं जिनको हम बायोलॉजिकल ड्रेसिंग्स बोलते हैं, जो थोड़ा सा हीलिंग को प्रमोट करती हैं, लेकिन फिर भी जो फाइनल हीलिंग होती है वो या तो शरीर की ताकत से होती है, या फिर जब हमको दिख जाता है कि चमड़ी पूरी तरह से ख़त्म हो गई है तो चमड़ी को रिप्लेस करके, और अगर मांसपेशियां और हड्डियाँ खुली हैं, तो ऐसी स्थिति में हमको फ्लैप सर्जरी करके उन घावों को भरना पड़ता है। तो ये आज हम डिस्कस किया इलेक्ट्रिकल इंजरीज के बारे में। अगर आपको इसमें कोई डाउट हो, कोई सवाल हो, तो आप हमसे कम्युनिकेट कर सकते हैं। फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।